तो आज मैं बेसिकली अपने गाउं जाने वाले हूं मतलब हमारा पूरा फैमिली गाउं जाने वाला है तो इससे पहले हम अपने पडोसियों को सिवया बाटने जा रहे हैं तो उसकी तयारे मैं अभी कर रही हूँ अभी बच्चु के हैं नौ क्योंकि हमारे पास टाइन नहीं था इस वज़े से मैं जो घार की वीडियो वो शूट नहीं कर पार क्योंकि गाड़ी में काफी लाउड साउंड में म्यूजिक प्ले हो रहा था जिस वज़े से मैंने अभी का जो साउंड है वो म्यूट कर दिया है और अभी हम अपने गाउं के रास्ते में हैं तो जिस रास्ता से हम जनरली जाते हैं वो रास्ता आज ब्लॉक है तो हम रिटर्न लेके पर दूसरे रास्ते ले रहे हैं क्योंकि हम एकम के दुरू गाना सुन रहे हैं तो बीच में अड़र्टाइस आ गया और यह देखी यह मेरी प्यारी से जूती और यह मेरो प्यारा सा सूट तो रास्ते में ने आइस्क्रीम दिखाए दे दिया और इन्होंने अपनी जित लगा दे कि मुझा आइस्क्रीम चाहिए तो फाइनरी हम अपने गाउवाले घर पहुत चुके यह रहा हमारा चोटा सा प्यारा सा घर जो कि हमारे गाउं में है और यहां हमारा कुछ-कुछ काम भी होता है तो अब्बू अमी का यहां आना जाना हमें से रहता है अब लगता संदर हो गया है जहां पर हम अपने जितने भी सामान लेके आए तो जली-जली नीचे उतार रहे हैं अनू नेचे आप एक एक बशुक्त नेचे अजाए लोकोष वाइट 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 जिद्य हमाटी तो हमारा प्लाइन यहां खाना बनाने का थो और यहां पर डिसकसन इस बात की हो रही थे कि किसी ने इंडक्शन गाड़ी पर डाला ही नहीं तो हम लोग पीछे के दरवाजे से जाके देख रहे हैं कि पीछे साइट कुछ लकड़ी वकड़ी मिल जाए तो हम लोग लकड़ी से खाना बनाने का ट्राइ करेंगे यह रहा हमारा घर का प्याद जो हमारे आंगन में लगाया हुआ था अब्बु अम्मी सुबा जल्दी ही आ गया थे तो उन्होंनों मटके में पानी भर के रखा था बाप्र जैन को तो बड़ा सा खेरा मिली गया है जालू कालो जालू कालो अनू जालू करो अनू तो यह रहा इसका जालू करने का प्रणीजा टेकनीक और यह रहा है कुछ सामान जो हम घर से लेकर आए ताकि फुलाओ और मटन बना सके महनत हो रहा है यहां पर मिल्क के चूला तो बना लिया गया खाना बनाने के लिए बटीए प्लान ड्रॉप कर दिया गया और हमारे बगल वाली दादी के यहां से हमें हीटर मिल गया और हम लोगों ने अपना खाना बनाना स्टार्ट कर लिया तो मैं आई हूँ अभी अपनी छोटी दादी के यहां तो यहां पर हम अपनी सिवया एंजॉई कर रहे हैं हम लोग छोटी दादी के यहां से घूम के आ चुके हैं और अभी बज रहे हैं दो पहर के एक यहां बहुत ज्यादा गर्मी लग रही थी और अनू भी ठक के सो चुकी है यहां जीयो का नेटवर कुछ खास तो चलता नहीं है इसलिए हम लोग बैक्ट के टाइम पास कर रहे हैं और बाकी लोग काम में लगे हुए खाना बनाने में तो यहां बन रहा है हमारा मटन और यह रहा सलाज जो कि प्रिपेर हो चुका है और यहां पे छोटी अमी आलू छील रही है क्योंकि आदे लोग काम में लगे हुए थे तो उन्हें छोड़ के हम लोग घूमने चले आए बगीजा की तरफ जहां पर कुछ आम वाम लगा हुआ था कोद्णन के वाम से लगा हुआ अबगीजा बढ करका कैना के आहाए बहुआ खिक एक जाया나imin particularly भीतोंगर कि मरका शर्णनन दो खो करे झे लगए और सब्सक्षब खश्णने की तो गड़ करिए देखोई लोके इतना जल्दी पहुचे बोले इधर से आने तो अलो तोड़ो भारी हो जाएगा जैन दिखाओ तो अभी हम फिर से वापस घर जा रहे हैं हम आचुके घर और यहां पर अम्मी पुलाव बना रही है यहां पर सौर्टकर तरीके से बन रहा है उतनी अच्छे से नहीं पहले जितने भी लड़के थे वो लोग खाने के लिए बैठ चुके हैं तो हमारे घर के साथ बगल वाली दादी और लोग भी आई हुए थे जो कि खाना खा रहे हैं सबको खिलाने के बाद अब हम लोग खाना खाने के लिए बैठ चुके हैं अभी थ्री थर्टी हो चुके है और जैन को जूला जूलना थे इसलिए वो आंगन में जूला जूला हम नहीं बादेंगे जूला तूट जाएगा हम बैठेंगे तो तुम बैठो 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 बंदर इसकी तो मस्ते दिन पर चलती रहती है तो अब हम लोग निकलने वाले हैं नानी घर क्योंकि साम होने वाला हो उसके बाद हम लोग सीधे घर चले आएंगे तो हम लोग नानी घर आ चुके हैं और हम लोग साथ में बैठ के मामू के साधी की वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो देखते देखते काफी साम हो गया और अब हमें घर निकलना है तो आज के लिए इस ब्लॉग में इतना ही तो हम चल चुके अपने घर की तरफ उमीद करती हूँ आपको मेरा आज का ब्लॉग अच्छा लगा होगा बाई अला हाफिश